तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को आंसर की बताने वाली हूँ। जैसा कि आप लोगों को 20 तारीख को एग्जाम हुआ टेंथ क्लास के उर्दू का, फर्स्ट Sitting का तो मैं आंसर की आप लोगों को प्रोवाइड कर दी थी, लेकिन सेकंड Sitting का आंसर की प्रोवाइड नहीं हुआ था क्योंकि उस वक्त शाम को छः बजे लाइव लेना था, इसीलिए सेकंड Sitting का आंसर की मैं नहीं अपलोड कर पाई। तो फाइनली अभी मैं अपलोड की हूँ बीस तारीख को जो आप लोगों का सेकंड Sitting का में एग्ज़ाम हुआ टेंथ क्लास के उर्दू का, उसका आंसर की बताने वाली हूँ। आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि आंसर की बता दीजिए सेकंड Sitting का। तो द्वितीय पाली है, याद रखिएगा, सेकंड Sitting का बता रही हूँ। आपका कोई भी सेट क्यों ना हो, क्वेश्चन पेपर का सेट ए हो, सेट बी हो, सेट सी हो, कोई भी हो, आप लोगों को क्वेश्चन देखकर मिलाना है, क्वेश्चन पढ़ कर कि हाँ देखिए ये सेट आई है, सेट आई में जो क्वेश्चन एक नंबर पर होगा वही क्वेश्चन आप लोगों का सेट दूसरे सेट में, सेट बी सी में, मतलब वही क्वेश्चन पाँच दस नंबर, बस नंबरिंग चेंज रहता है लेकिन क्वेश्चन एक ही रहता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उर्दू एम टी लिखा हुआ है और ये बीस तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ था सेकेंड यानी कि द्वितीय पाली का आंसर की बता रही हूँ मैं। चलिए मिलाते चलना है, आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं। देखिए सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि दर्ज ज़ैल में निदा फाजली का शेरी मजमुआ कौन है, बताइए इसका आप लोग क्या लगाएं, राइट आंसर क्या होगा। दर्ज ज़ैल में निदा फाजली का शेरी मजमुआ कौन सा है, तो वो है ज़िंदगी की तड़प। Option number D is the right answer, option number D हो जाएगा ज़िंदगी की तड़प। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन कि मिर्ज़ा गालिब का लक़ब क्या है, तो वो है मिर्ज़ा नौशा। मिर्ज़ा गालिब का लक़ब है मिर्ज़ा नौशा, लेकिन तखल्लुस गालिब है, याद रखना है। तो I hope आप लोग ए लगाए होंगे। चलिए फटाफट आप लोग मिलाते चलिए कि आप लोग क्या लगाए हैं और आपका कितना ऑब्जेक्टिव सही हुआ है, इसीलिए तो मैं ये आंसर प्रोवाइड कर रही हूँ। नज़्म खड़ा डिनर के शायर कौन है, तो नज़्म जो खड़ा डिनर है ना उन, उसके शायर है Syed Mohammad Jafri. Option number B is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन के ऊपर है, नसीम कहाँ पैदा हुए, तो नसीम जो है ना चार का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लखनऊ में पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं, मसनवी बिहार इश्क का, बहार इश्क का मुसन्निफ़ कौन है, मसनवी जो है बहार इश्क, इसके राइटर का नाम बताना है, तो वो है Shauq Lucknowi. Option number A is the right answer, Shauq Lucknowi होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि मसफ़ी की पैदाइश कब हुई, तो मसफ़ी की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस। Option number D is the right answer. Next question number seven है कि अहमद फ़राज़ का शायरी का माहौर क्या है, तो इनका शायरी का माहौर है हुस्न व इश्क, और अहमद फ़राज़ को रूमानी मिजाज का भी शायर कहा जाता है। हुस्न व जमाल में ये काफ़ी दिलचस्पी रखते हैं। गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं, लीजिए ये क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी एक दिन पहले, देखिए क्वेश्चन पूछ दिया है। गज़ल के पहले शेर को कहते हैं मतला। Option number A is the right answer. Parveen Shakir के वालिद, वालिद का नाम यानी कि पिताजी का नाम क्या है, ये भी मैं आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराई थी तो पूछ दिया गया है। यहाँ पर देखिए जितना भी क्वेश्चन एक दिन पहले वीवीआई कराई थी वो सारा क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा है, आप लोग को पता होगा और आप लोग हंसते मुस्कुराते हुए सेंटर पर से बाहर निकले होंगे। दस नंबर क्वेश्चन कि इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब हुआ? तो इरफान सिद्दीकी का इंतकाल हो गया था 2004, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही जवाब। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि मानी के एतबार से इस्म की कितनी किस्में हैं? तो मानी के एतबार से इस्म की दो किस्में हैं, दो टाइप हैं। देखिए आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए फटाफट, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट अपना आंसर मिला सके कि कितना कि वो कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं। और उसके बाद से आप लोग को वीडियो को लाइक कर देना है और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दर्ज ज़ैल में इसमें नकरा की निशानदही कीजिए। इसमें नकरा कौन सा है? इसमें नकरा है फल। फल में सभी फल आ जाएंगे, यानी कि option number D is the right answer. तेरह नंबर क्वेश्चन की हक की ज़िद क्या होगी? हक का होता है बातिल, option number B is the right answer. दर्ज ज़ैल में लाहका को तलाश कीजिए। लाहका कौन सा है जो लास्ट में जुड़ जाए? जी हाँ, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी वज़ू खाना। वज़ू था पहले, लास्ट में खाना जुड़ गया तो ये हो गया लाहका। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कि वहाँ मत जाओ, इस जुमले में मत जाओ कौन फेल है? यहाँ पर मना किया जा रहा है ना कि वहाँ मत जाओ, यानी कि ये फेल नहीं है, जिसमें मनाही हो उसको कहते हैं फेल नहीं। अगला क्वेश्चन कि अलम की कितनी किस्में, ये सारा क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी। देखिए सारा का टोटल क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछ दिया है और इसीलिए मैं आप लोग को बोली थी कि लाइव में ज़रूर जुड़िएगा, मस्ट भी यही क्वेश्चन करा रही हूँ। सारा क्वेश्चन पूछा है आप लोग के फर्स्ट और सेकंड दोनों पाली में जितना भी क्वेश्चन मैं कराई थी। अलम की कितनी किस्में होती है? तो अलम की पांच किस्में होती है, option number D is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है? तो वो है किताबचा। मुसग्गर का मानी होता है छोटा किया हुआ, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया सही जवाब। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की अवध का हमसूत लफ्ज़ क्या होगा? अवध का हमसूत लफ्ज़ होता है, हमसूत यानी कि एक समान प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़, वो ये है ऑप्शन नंबर सी अवध। इसको भी पढ़ेंगे अवध, इसको भी पढ़ेंगे अवध, दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? तो मुज़क्कर है बादल, option number D. Next question देखिए, दर्ज ज़ैल में साबका की निशानदही कीजिए। साबका की निशानदही करना है, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। साबका आप लोग क्या लगाए? बीस का, बीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बाकायदा। कायदा के आगे बा लग गया है तो ये क्या हो गया है? बाकायदा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहा में कितने मिसरे होते हैं? देखिए ये तो मोस्ट भी यही समझते हुए मैं आप लोगों को बताई थी, दो से दोहा, दो से दो, ये बताई थी ना एक दिन पहले लाइव ली थी तो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी, सारा क्वेश्चन पूछा है, एक भी क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आया है, सारा क्वेश्चन पूछा गया आप लोग के एग्जाम में। देखिए जितने भी स्टूडेंट जुड़े होंगे ना वो एकदम सही सही लगा कर आए होंगे। देखिए इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दो, दो से दोहा, दो से दो होता ही है, ये मैं इसी तरह करके आप लोगों को बताई थी। मस्ट भी यही बोली थी कि इंपॉर्टेंट है सारा क्वेश्चन जितना भी करा रही हूँ। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है कि सलाम मछली शहरी की वफ़ात कहाँ हुई? तो इनकी वफ़ात हो गई थी यानी कि मौत हो गई थी लाहौर में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल मिसरा को मुकम्मल कीजिए, जहाँ जहाँ में हमसा कोई गम गसार हो तो का, यानी कि option number B is the right answer. Next question देखिए, परवीन शाकिर की कुल्लियात किस उन्वान से शाये हुआ? तो उस उन्वान, उसका उन्वान यानी कि टाइटल था माह तमाम, ऑप्शन नंबर ए आप लोग देख सकते हैं बुक में लिखा हुआ है। जगन्नाथ आज़ाद ने किस मजमून में एमए किया? तो जगन्नाथ आज़ाद जो है ना वो फ़ारसी में एमए किए थे, option number B is the right answer. Next question देखिए, शौक़ की मसनवियों में सबसे ज़्यादा मकबूलियत किस मसनवी को हासिल हुई? तो शौक़ की मसनवी में सबसे ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई थी ज़हर इश्क, option number B is the right answer. देखिए आप लोग मिलाते चले और वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट मिला ले कि वो कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं। चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। और उसके बाद से वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किए तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अफसाना सेकंड हैंड के अफसाना निगार कौन है? कहानी सेकंड हैंड के कहानीकार लिखने वाले हैं Vaikom Muhammad Basheer, option number C is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 28 कि राम हल्दर और विशाल महतो किसका अफस, किस अफसाने की किरदार है? राम हल्दर और विशाल महतो किस कहानी के कैरेक्टर हैं? तो उस कहानी का नाम है अर्जुन। जी हाँ, option number B is the right answer, 28 का बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 की दर्ज ज़ैल में सीताकांत महापात्रा की नज़्म कौन है? सीताकांत महापात्रा की नज़्म है बारिश की एक सुबह, option number B, option number A is the right answer, A. नज़्म दिए किस शायर की तख्लीक है? तो नज़्म ये जो कविता है ना दिया, ये लिखा गया है किसके द्वारा? तो अरुण कोल्हटकर, ऑप्शन नंबर इसका भी ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए सारा क्वेश्चन पूछा गया है जितना भी मैं क्वेश्चन कराई थी। अफसाना फरार में महमूद का एक दोस्त है, उसका नाम क्या है? उसका नाम रहता है अजीम, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। दर्ज ज़ैल में अलिफ मकसूरा किस लफ्ज़ में है? देखिए ये भी मैं आप लोगों को कराई थी, मस्ट भी भी जितनी, इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही थी कि एक दिन पहले जिस सब्जेक्ट का लाइव करवाया जा रहा है उसमें ज़रूर जुड़िए ताकि आप लोग का एक भी क्वेश्चन ना छूटे। दर्ज ज़ैल में अलिफ मकसूरा जिसको खींच कर पढ़ा जाता है उसको कहते हैं अलिफ मकसूरा, जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर देखिए आग, आदम, आप, इसको खींच कर पढ़ा जा रहा है, लेकिन अदब को, अलिफ को खींच कर नहीं ना पढ़ा जा रहा है, यानी कि option number A is the right answer. अलिफ मकसूरा उसी को कहते हैं जिसको, जिस अलिफ को हम लोग खींच कर ना पढ़ें, ठीक है। दर्ज ज़ैल में इस, उस लफ्ज़ की निशानदही कीजिए जिसमें नुगुन्ना है, तो वो है चांद, D, option number D is the right answer. आगे बढ़िए, चौंतीस नंबर क्वेश्चन की कलमा की कितनी किस्में होती है? तो कलमा की तीन किस्में होती है, एक इस्म, एक कौन सा, एक इस्म, फेल और हर्फ, तीन किस्में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कि दर्ज ज़ैल में इस मारफा की निशानदही कीजिए। इसमें इसमें मारफा, इसमें मारफा किसे कहते हैं? खास नाम को, तो खास नाम दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी गंगा, नदी में एक खास नाम ले लिया गया है गंगा नदी, ऑप्शन नंबर डी हो गया। सीने पर सांप लोटना मुहावरा का क्या मतलब होता है? तो सीने पर सांप लोटना मुहावरा का अर्थ होता है हसद करना, option number C is the right answer. Question number thirty seven की दर्ज ज़ैल में हमद का मुतरादिफ क्या होगा? तो हमद का मुतरादिफ होता है सना। हमद बोलिए या फिर सना बोलिए, बात एक ही है, दोनों का मतलब एक ही होता है। दर्ज ज़ैल में इस मुआवजा की निशानदेही कीजिए, option number D is the right answer. Next question देखते हैं फटाफट।
हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, इस जुमले में हम लोग कौन सा सेगा है? तो हम लोग है जमा, क्योंकि एक की बात नहीं हो रही है, एक से ज़्यादा लोगों की बात हो रही है, तो हम लोग और नमाज़ पढ़ रहे हैं, अपनी बात हो रही है, मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम, option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन मिलाते चलना है और लास्ट में आप लोगों को बताना है कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं। लफ्ज़ नान का सही माने क्या होता है? नान रोटी आप लोग सुने होंगे ना, तो नान का अर्थ होता है रोटी, option number A is the right answer. Next question कि अहमद अंग्रेज़ी सीखता है, इस जुमले में सीखता है कौन सा फेल है? तो सीखता है ये क्या होगा, ये क्या होगा? अभी सीखता है ना, यानी कि काम प्रेजेंट में होता है। Option number B is the right answer, फिलहाल। ये सारा क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी, देखिए सारा क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके बोल भी रहे हैं कि जी हाँ आपका सारा क्वेश्चन, तो आप सभी लोगों को thank you. बीच बीच में आप लोगों को याद दिला दे रही हूँ कि अगर आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। 42 नंबर क्वेश्चन किया पुराना मकान है, इस जुमले में मौसूफ़ कौन है? इस जुमले में मौसूफ़ है मकान, मकान की विशेषता बताई जा रही है ना, तो मकान हो गया मौसूफ़। शायर को जुल्मत दहर में किसकी तलाश है? तो शायर को जुल्मत दहर में, जुल्मत दहर में नूर सहर की तलाश है। अगर आप लोग पढ़े होंगे चैप्टर तो पता होगा। जी हाँ, ये सारा क्वेश्चन करवाया गया था और देखिए सारा क्वेश्चन आ गया है। अब आप लोग को समझ में आ रहा होगा और समझ में आ गया होगा, यकीन भी हो गया होगा कि मैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कितना गेस क्वेश्चन कराती हूँ। मेरा जो भी क्वेश्चन होता है ना वही एग्जाम में पूछता है। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, कमर जहाँ का कौन सा अफसाना शामिल निसाब है? आप लोग के बुक में कौन सा कमर जहाँ का अफसाना है? तो उस अफसाना का कहानी का नाम है कटी हुई शाख। Option number B is the right answer. यहाँ तक कि आप लोग को चैप्टर और राइटर का नाम याद रखना भी बताई हूँ, कैसे ट्रिक, ट्रिक क्या है, ये हर एक चीज़ बता चुकी थी। देखिए क्वेश्चन नंबर 45 कि कार्बन डाइऑक्साइड में कितना इजाफा हुआ है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस में इकतीस प्रतिशत, option number B is the right answer. Question number 46 कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी की पैदाइश कब हुई? तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस, option number C is the right answer. Next question देखिए, लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या था? तो लुत्फुर रहमान के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था मौलवी Abdul Ghafoor, option number A. Hamida Nasuh की कौन थी? तो बेटी रहती है, मैं आप लोग को बताई हूँ ना, ये भी क्वेश्चन कराई थी एक दिन पहले, उर्दू के एग्जाम से एक दिन पहले मैं आप लोग को कराई थी और बोली थी कि इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हमीदा नसूह की बेटी और फहमीदा नसूह की बीवी, याद आ रहा है आप लोगों को? बिल्कुल याद आ रहा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 कि शामिल निसाब ख़त में शहबाज ने किसकी तातील में घर आने का जिक्र किया है? शामिल निसाब ख़त में शहबाज ने किसकी तातील में? तो मुहर्रम की तातील में, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट मिलाते ही चलना है आप लोगों को, लास्ट में बताना है कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किए हैं। बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है? तो बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम है दाना व दाम, ऑप्शन नंबर बी। ये भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बोली थी कि अपने माइंड में स्क्रीनशॉट मार लीजिए, मोबाइल में नहीं माइंड में, ताकि तुरंत याद आ जाए। याद आ रहा है आप लोगों को मेरा बात? याद आ रहा होगा, बिल्कुल याद आ रहा होगा। एक दिन पहले सारा क्वेश्चन मैं कराई थी।
देखिए डॉक्टर अब्दुल मुगनी का इंतकाल कहाँ हुआ? तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी का इंतकाल हुआ था पटना में। Option number A is the right answer. Next question है कि भीमराव अंबेडकर ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया था? तो वो पास किए थे उन्नीस सौ आठ। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर, ये तो बोली थी मैं, एकदम हलवा क्वेश्चन है। ड्रामा दिखाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? Stage. Option number B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आर्यभट्ट की वफ़ात कितने साल की उम्र में हुई? तो आर्यभट्ट की वफ़ात जो है ना अट्ठासी साल की उम्र में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। हम ज़मीन के बाशिंदों को कितने तरह के ग्रहण से वाबस्ता पड़ता है? तो हम ज़मीन के बाशिंदे जितने भी लोग हैं दो तरह के ग्रहण देखने को मिलता है पृथ्वी पर, ठीक है। Option number B is the right answer. Question number fifty six कि नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? नज़ीर अहमद का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ दस। Option number B is the right answer. Question number fifty seven कि उर्दू मुअल्ला किस के खतूत का मजमुआ है? उर्दू मुअल्ला जो है ये मिर्ज़ा गालिब का। ये भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि उर्दू मुअल्ला और उर्दू हिंदी ये जो दोनों जो है ना खतूत का किताब है जो कि मिर्ज़ा गालिब के द्वारा लिखा गया है, और दोनों में से कोई एक पूछेगा। देखिए पूछ दिया है उर्दू मुअल्ला किसके खतूत का मजमुआ है, तो मिर्ज़ा गालिब। आगे बढ़ते हैं, उर्दू अखबार दारुल सल्तनत कब शुरू हुआ? तो ये स्टार्ट हुआ था अट्ठारह सौ साठ। Option number A is the right answer. Mehdi Afadi ने कितनी शादियाँ की? तो मेहदी अफादी जो है ना वो शादी की रहते हैं तीन। ये भी इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी। देखिए सारा क्वेश्चन पूछा है, जितना भी क्वेश्चन एक दिन पहले कराई हो ना सारा क्वेश्चन पूछा गया है। अब आप लोगों को यकीन हो रहा होगा कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराती हूँ। चलिए बहुत बढ़िया, मिलाते चलिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए फटाफट। देखिए आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत करती हूँ तो एक छोटा सा काम आप लोग कर ही सकते हैं, शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास चारों तरफ, ताकि सभी स्टूडेंट मिला सके कि वो कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किया। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साठ नंबर क्वेश्चन की वालिदीन के इंतकाल के बाद किस्मत ने महमूद को किसके मकान में मुंतकिल कर दिया? तो अपने मुफलिस मामू। Option number D is the right answer. Next question देखिए, कदीम की ज़िद क्या होगी? तो कदीम का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द होता है जदीद। ऑप्शन नंबर डी, अब सी, सॉरी सी में है जदीद ना, तो सी, ऑप्शन नंबर सी जदीद। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन की पानी पानी होना मुहावरे का मतलब क्या है? तो पानी पानी होना शर्मिंदा होना। देखिए यही वाला, यही वाला मुहावरा मैं आप लोगों को कराई थी। पानी पानी होना मुहावरा का अर्थ क्या होता है, वही वाला जो मैं आप लोगों को कराई थी ना, वही वाला मुहावरा पूछा है। सोचिए सोचिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराई हूँ। पानी पानी होना यानी कि शर्मिंदा होना, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री कि हिंदुस्तान लिसानी एतबार से कैसा मुल्क है? हिंदुस्तान जो है ना वो कसीर लिसानी है, लिसानी एतबार से यानी कि भाषा के आधार पर बांटा गया है ना हिंदुस्तान को। अब देखिए नज़्म वारिस शाह से किसकी तख्लीक है? ये रोशनी बुक से क्वेश्चन पूछा गया है। वारिस शाह से नाम का जो नज़्म यानी कि कविता है, इसके राइटर हैं Amrita Pritam, option number B हो जाएगा। तारादोई किस अफसाना का किरदार है? तो तारादोई जो है ना वो खाली संदूक, option number A is the right answer, खाली संदूक अफसाना के किरदार हैं, ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। I hope आप लोग ए लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 66 कि कर्नाटक की ज़ुबान क्या है? तो कर्नाटक की ज़ुबान है कन्नड़, ऑप्शन नंबर डी। ये भी मैं आप लोगों को देखिए ये भी क्वेश्चन कराई थी और बोली थी कि अपने माइंड में स्क्रीनशॉट मार लीजिए, याद आ रहा है आप लोगों को? पूछ दिया है क्वेश्चन कि कर्नाटक की ज़ुबान क्या है, तो कन्नड़। जी हाँ, option number D is the right answer. सारा क्वेश्चन पूछा है। अफसाना अंग्रेजिया बाबू की ज़ुबान में है। मुझे लगता है आप लोग सेंटर पर गर्दा प्लस धुआं मचा कर आए हैं, क्योंकि सारा क्वेश्चन सारा क्वेश्चन पूछा है जितना भी मैं कराई थी। अगर आप लोग लाइव क्लास में एंड तक बने हुए थे तो आप लोग सारा क्वेश्चन लगा कर आए होंगे एकदम सही सही। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन कि अफसाना अंग्रेजिया बाबू की ज़ुबान में है, तो ये जो अफसाना अंग्रेजिया बाबू है ना ये लिखा गया है मैथिली ज़ुबान में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। वात्रक क्या है? तो वात्रक एक नदी है जो कि कहाँ में है, कहाँ है बताइए तो वात्रक नदी कहाँ है? तो गुजरात में, ऑप्शन नंबर डी, मतलब वात्रक एक नदी है और ये नदी कहाँ पर है? तो गुजरात में है। ये भी मैं आप लोगों को एक दिन पहले बताई थी लाइव में। चकबस्त का पूरा नाम क्या है? तो चकबस्त का पूरा नाम जो है ना वो है पंडित ब्रज नारायण चकबस्त। ये एकदम हलवा क्वेश्चन सारा कराई चुकी हूँ, हर एक चीज़ करा चुकी हूँ और देखिए सारा क्वेश्चन पूछा है। रक्स हयात किसका शेरी मजमुआ है? तो ये परवेज़ शाहदी का शेरी मजमुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए इकहत्तर नंबर, चकबस्त किस पेशे से मुंसलक थे? तो चकबस्त जो है ना वो वकालत से मुंसलक थे, याद रखिएगा, तबावत नहीं होगा, option number A is the right answer. दर्ज ज़ैल में दर्ज ज़ैल मिसरा को मुकम्मल कीजिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा महवे हुस्न ए जमाल यार था मैं, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में कौन सी मसनवी मसफ़ी की है? कौन सी मसनवी जो है वो मसफ़ी की है? तो वो है 73 का option number C Modi Khana, option number C Modi Khana. आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में अहमद फ़राज़ की शेरी का मजमुआ कौन है? शेरी मजमुआ है दर्द आशूब, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा आप लोग का राइट आंसर। ये देखिए खखोर कर अंदर से पूछा है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूछ दिया है यहाँ पर और इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 75 कि हसन नईम किस शोबा में मुलाजमत करते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वजारत खारजा। ये भी मैं आप लोगों को कराई थी, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। मुलाजमत से सबकदोशी के बाद इरफान सिद्दीकी ने कहाँ सुकून इख्तियार कर लिया, हमेशा के लिए कहाँ रहने के लिए चले गए? तो गए थे Lucknow, option number D is the right answer. ये भी मैं आप लोगों को कराई थी। परवीन शाकिर की वफ़ात कब हुई? तो इनकी वफ़ात हो गई थी उन्नीस सौ चौरानवे, option number C is the right answer. Next question on the screen है सेवेंटी एट नंबर कि निगार अजीम ने किस बादशाह की शायरी पर तनकीदी किताब लिखी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A is the absolutely right answer, Bahadur Shah Zafar. आगे बढ़ते हैं, ज़मीन का दर्जा हरारत जानदारों के लिए कैसा है? तो बहुत मौजू और मुतादल, option number D is the right answer. दर्ज मिसरा को मुकम्मल कीजिए। गए मौसम में जो खिलते थे, मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ ना, गुलाबों की तरह, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गुलाबों की तरह। आगे बढ़ते हैं इक्यासी नंबर क्वेश्चन कि हमद के लुग़वी मानी, हमद का लुग़वी मानी होता है खुदा की तारीफ़ करना। ये भी मैं आप लोगों को एकदम इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी और देखिए क्वेश्चन पूछ दिया है। आगे बढ़ते हैं 82 नंबर क्वेश्चन कि सैयद मोहम्मद मोहसिन का अफसाना फ़रार किस नौईद का अफसाना है, किस टाइप का ये अफसाना है? तो ये एक नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल अफसाना है, साइकोलॉजिकल कहानी है। निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो निगार अज़ीम का जो अफसाना है आशियाना, वो हम लोग के बुक में है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D. Sir Syed का इंतकाल कब हुआ? तो सर सैयद अहमद ख़ां का इंतकाल हो गया था अट्ठारह सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट, सारा क्वेश्चन पूछा गया है, आप लोग शेयर कर दे वीडियो को। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, आप लोग शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर करते रहे कर लीजिएगा, और उसके बाद से दूसरों को भी आप लोग को शेयर करके सब्सक्राइब करवाना है, ठीक है। एटी फाइव नंबर क्वेश्चन कि भीमराव की वालिदा का नाम क्या था? भीमराव की वालिदा का नाम था Bhimbai, option number D is the right answer. ये भी क्वेश्चन कराई थी, सारा क्वेश्चन आया है, देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 86 कि हिंदुस्तान में गुप्त ऐद को कैसा दौर कहा जाता है? सुनहरा दौर। ये मैं आप लोगों को बताई थी ना, अपने माइंड में स्क्रीनशॉट मार लीजिए, बोली थी आप लोगों से। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा गालिब की वफ़ात कब हुई? आप लोग को आंसर मिलाते चलना है, फिर आप लोग को लास्ट में बताना है कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, बताइएगा लास्ट में ज़रूर। मिर्ज़ा गालिब की वफ़ात कब हुई थी? तो उनकी वफ़ात यानी कि मौत हो गई थी अट्ठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 88 नंबर आपके स्क्रीन के ऊपर है, 88 नंबर यानी कि 88 नंबर सवाल की मौलवी सैयद मकबूल अहमद समदानी मेहदी अफादी के कौन थे? तो दोस्त थे, option number D. Next question on the screen, शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया? बेदी का इंटरव्यू लिया गया है ना, option number D is the absolutely right answer. अफसाना भाभी जान का मरकज़ी किरदार कौन है? तो वो है रुकैया भाभी। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, अफसाना नसीर और खदीजा के मुसन्निफ़ कौन है? देखिए यहाँ पर भी एकदम अंदर से खींच कर पूछा है, आप बोल सकते हैं एकदम खखोर कर पूछा है। नसीर और खदीजा, मतलब आप बोल सकते हैं ना ये थोड़ा स्टूडेंट के लिए टफ है क्योंकि ये अंदर से पूछा गया है। अफसाना नसीर और खदीजा के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर जो है ना वो है राशिद अल खैरी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। वैसे ये भी आप लोग के बुक में है, लेकिन आप लोग को ये आप बोल सकते हैं इतना इम्पोर्टेंट समझते हुए नहीं पढ़ाया गया था, लेकिन फिर भी ये पूछ दिया गया है, ये आप लोगों के बुक में स्टार्टिंग में ही दिया गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 92 की तरफ बढ़ते हैं। कमर जहां की तसनीफ़ हर्फ आगही किस नौईद की है? हर्फ आगही जो है ना ये किस टाइप का तसनीफ़ है, किस टाइप का क्रिएशन है? तो ये एक तनकीदी, ऑप्शन नंबर ए तनकीदी नौईद का तसनीफ़ है।
क्वेश्चन नंबर 93 कि अकरम डरपोक है, इस जुमले में डरपोक क्या है? डरपोक जो है ना वो क्या क्वालिटी है, अकरम की क्वालिटी बता रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सिफत, विशेषण, विशेषण उसी को कहते हैं, सिफत उसी को कहते हैं जो क्वालिटी बताए। तो यहाँ पर अकरम की क्वालिटी बताया जा रहा है कि अकरम कैसा है, डरपोक है, डरपोक क्या हो गया, सिफत हो गया। आगे बढ़ते हैं, लोहे के चने चबाना मुहावरा का क्या मतलब होता है? दुश्वार काम करना, जो काम एकदम कठिन है उस काम को करना लोहे के चने के चने चबाना के बराबर है। आप लोग सुने भी होंगे, ऐसा मुहावरा यूज़ किया जाता है। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? तो मुअन्नस लफ्ज़ है Urdu, option number B is the right answer. मुअन्नस लफ्ज़ कौन सा है? उर्दू। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में इसमें आला की निशानदही कीजिए। इसमें आला कौन सा है? कैंची है। इसमें आला कहते हैं औजार या फिर हथियार के नाम को, और ये भी मैं आप लोग को कराई थी, देखिए क्वेश्चन पूछ दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 97 कि हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं, ये वाला है होगा, ये भी मैं आप लोग को उर्दू ग्रामर में पढ़ाई थी कि है और है में कंफ्यूज नहीं होना है। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी है, हम लोग स्कूल, हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, 98 नंबर क्वेश्चन की सिराज की मुलाजमत किस शहर में लगी थी? तो बेंगलोर में लगी थी। Option number D is the right answer. 99 number question है, निन्यानवे नंबर सवाल की अमेरिका के किस साबिक नायब सदर ने ग्लोबल वार्मिंग पर किताब लिखी? तो वो थे एलगोरे, एलगोरे साहब थे। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन सौ नंबर सवाल है कि रया का ताल्लुक किस नसरी सिन्फ से है? तो रया का ताल्लुक जो है ना किससे है? वो है मजमून से। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। तो हंड्रेड ऑब्जेक्टिव का मैं आंसर बता दी, आप लोग मिला लिए, कमेंट करके बताइए कि आप लोग हंड्रेड सौ में सौ में से सौ नहीं करना है, ठीक। देखिए सौ क्वेश्चन पूछा है लेकिन इसमें से पचास का आप लोग को आंसर देना रहता है, तो आप लोग बताइए कि पचास में से आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। पचास जो आप लोग सही करके आए हैं तो मैं आप लोग को आंसर बता दी ना, तो पचास में से आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए कमेंट में ज़रूर बताइए, और उसके बाद से शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट मिला भी ले। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली लाइव क्लास और वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।